Hello everyone, this is me Kapil Sikka. स्वागत है आपका study iq एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। क्रैक UPSC CSE prelims की सीरीज में आज हम करेंगे अगले 10 सेट ऑफ क्वेश्चंस। जैसे कि आपने देखा हम Current Affairs पे आ चुके हैं, तो बहुत जल्द हम Current Affairs को खत्म करेंगे, साइंस टेक्नोलॉजी ऐसी चीज़ें करेंगे, जो important exam point of view से वो सब हम खत्म करेंगे। साथ ही साथ जैसा मैंने प्रॉमिस किया 1000 क्वेश्चंस यहाँ पे मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। ये questions exam point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको इन क्वेश्चंस के पीडीएफ डाउनलोड करने हैं, इन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना है, वीडियोस को देखना है और साथ ही साथ Current Affairs को अपने अपडेट करना है। जितने भी इंपॉर्टेंट सोर्सेज हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो सब मैं यहाँ पे आपके साथ कवर करूंगा। आपको पीडीएफ्स इस टेलीग्राम चैनल से मिल जाएंगे, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं, मुझे आप ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा इंटरनेशनल हलचल है आजकल, तो देखते हैं यूरोप की कुछ इंपॉर्टेंट फैक्चुअल चीज़ें। तो सबसे पहले आपको बताना है, consider the following statement with regard to Zaporizhzhia nuclear power station. ठीक है, तो exactly Zaporizhzhia nuclear power station दो तीन पहले भी न्यूज़ में था, ये काफ़ी समय पहले भी न्यूज़ में था। आपको बताना है क्या इसके फीचर्स हैं इस एरिया के, क्या एग्जैक्टली इसमें करेक्ट करेक्ट स्टेटमेंट है। ये लार्जेस्ट न्यूक्लियर पावर प्लांट है यूरोप का। ये southern shore of river Rhine पे स्टैब्लिश्ड है, लोकेटेड है, और ये यूक्रेन की कैपिटल कीव, काफ़ी ज़्यादा सुन लिया होगा अपने नाम, इसके पास में भी लोकेटेड है। आपको बताना है which of the following is correct. देखिए point number one says that it is the largest nuclear power plant of Europe. ये हमने देखा ये यूक्रेन में स्टैब्लिश्ड सबसे बड़ा पावर प्लांट है यूरोप का, तो ये फर्स्ट ठीक है। अगर फर्स्ट ठीक है तो इसे आप एलिमिनेट कर सकते हैं। अब हाँ, कंफ्यूजन बढ़ गई है कि क्या ये सदर्न शोर पे है रिवर राइन के, आपको पता होना चाहिए इस समय कौन कौन सी रिवर्स जो है इंपॉर्टेंट है यूक्रेन में, तो हम देखेंगे किस तरह से नाइपर रिवर जो है इंपॉर्टेंट है, तो ये रॉन्ग है और टू रॉन्ग होने से आपका आंसर एकदम सही हो गया, वन इज करेक्ट। देखिए अभी अभी एक फायर ब्रोकआउट हो गई थी इस न्यूक्लियर पावर प्लांट में, जिसको बाद में रशियन सोल्जर्स ने अटेम्प्ट करने की, लेने की कोशिश की। तो फंडा यही है कि इसमें होने वाले डैमेजेस से यूरोप में एक बड़ा डैमेज हो सकता था। ये लोकेटेड है यूक्रेन में, बट ये कीव से दूर है, याद रखिएगा। यहाँ पे कखवोका रिजर्वायर भी है, सब सबसे बड़ी बात है यहाँ पे रिवर नाइपर जो है वो स्टैब्लिश्ड है। यूरोप का सबसे बड़ा प्लांट है और टॉप टेन की लिस्ट में पूरे वर्ल्ड में आता है। तो याद रखिएगा ये किस तरह से ये पावर प्लांट न्यूज़ में था। अच्छा, एक बात ये हो सकती है कि आपसे पूछा जाए किस तरह का पावर प्लांट है, तो pressurised light water nuclear reactors यहाँ पे पीडब्ल्यूआर जो है वो लगे हुए हैं और यूरेनियम 235 से ये बेसिकली फ्यूल किया जाता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये इसकी एग्जैक्टली लोकेशन है इस तरह से। इनफैक्ट जो डॉनबास वाला जो एरिया है उसके जस्ट वेस्ट में स्टैब्लिश्ड है। चलते हैं Budapest memorandum on security assurances किसने ओरिजिनली साइन किया था। इंपॉर्टेंट है क्योंकि देखो ये सारे टर्म्स बार बार न्यूज में आ रहे हैं, इसमें से UPSC जो है क्वेश्चंस पूछ लेगा, आपसे वॉर के बारे में कुछ ऐसा नहीं पूछेगा, लेकिन हाँ यहाँ जो डेली टर्मिनोलॉजीज यूज हो रही है इंटरनेशनल अफेयर्स की, इंटरनेशनल रिलेशंस की, वहां से क्वेश्चंस बन जाएंगे। तो किसने ओरिजिनली साइन किया था बुडापेस्ट मेमोरेंडम? अगर आपको पता हो क्यों साइन हुआ था तो आप बता पाएंगे किसने साइन किया था। देखिए इसको एलिमिनेट करने का बहुत सही तरीका है। इस तरह के जो भी सिक्योरिटी एश्योरेंस के मेमोरेंडम हैं, ठीक है, जो यूरोप से रिलेटेड हैं, जो नाटो से रिलेटेड हैं, जो कैपिटलिस्ट सोसाइटी से रिलेटेड हैं, उसमें चाइना स्टैंड नहीं करेगा। अगर चाइना स्टैंड नहीं कर रहा है तो आपका मैटर जो है सॉल्व हो गया। आपको नहीं भी पता यूएस, यूके और रशिया इसमें इन्वॉल्व थे, लेकिन फिर भी आप इसको एलिमिनेट कर पाएंगे इस तरह के एक इंपॉर्टेंट एलिमिनेशन से, ठीक है, आंसर निकाल पाएंगे। तो 145 है। देखिए रिसेंटली जो है Budapest memorandum on security assurances के उन्होंने अग्री किया है कि वो अब बेलारूस, कजाकिस्तान, यूक्रेन को अपना जो है सिक्योरिटी प्रोवाइड करेंगे इन एक्सेशन की वो एनपीटी साइन करेंगे, ठीक है। याद होगा इस तरह से ये सिग्नेटरीज ने कैसे साइन किया था। अब यहाँ पे एश्योरेंस जो है वो थ-, थ्री आइडेंटिकल पॉलिटिकल अग्रीमेंट्स के थ्रू हुए थे, जो कि एक बुडापेस्ट कॉन्फ्रेंस में या फिर हंगरी में कॉन्फ्रेंस में किया गया था। यहाँ पे ये कहा गया था कि आप एनपीटी साइन कर लो, हम आपको फर्दर जो है, अ, सिक्योरिटीज देंगे, यानी आपको हम रशिया से या फिर आपके जो भी एनिमीज उससे प्रोटेक्ट करके रखेंगे। ये लिस्बन प्रोटोकॉल 1992 के बाद आया था, जिसमें यूक्रेन, बेलारूस, कजाकिस्तान पार्टीज ने first strategic arm reduction treaty को स्टार्ट को साइन किया था। और फर-, फर्दर यूएस और सोवियत यूनियन ने दोनों ट्रीटीज को इसलिए भी साइन किया था क्योंकि 1991 के पोस्ट सोवियत कोलैप्स के बाद ये माना जा रहा था कि न्यूक्लियर थ्रेट को हमें वर्ल्ड से कम करना है, तभी ये जो वर्ल्ड है वो एक पीसफुल, अ, एम्ब्रेसमेंट कर पाएगा, ठीक है। तो ओरिजिनली इसको रशिया, यूएस और यूके ने साइन किया था, बाद में जरूर चाइना, फ्रांस इसका मेंबर बने, तो ओरिजिनली की बात थी। Consider the following statement with regard to thermobaric weapon. Thermobaric weapon free news में था, एक ऐसा वेपन जो ऑक्सीजन काफी ज्यादा यूज करता है, इतना मैंने आपको हिंट दे दिया एनवायरनमेंट से। तो थर्मोबैरिक को लेके अभी न्यूज भी आ रही थी कि रशिया जो इस तरह के बॉम्ब्स यूज कर रहा है, ये ऑक्सीजन यूज करता है सराउंडिंग एयर से, जिससे हाई टेम्परेचर एक्सप्लोजन होता है। थर्मोबैरिक म्यूनिशंस जो है वो एक्सप्लिसिटली प्रोहिबिटेड है, देखिए टर्म समझिए, एक्सप्लिसिटली प्रोहिबिटेड है मिलिट्री टारगेट्स के अगेंस्ट, है ना, to use against military targets. Their use against civilian population in built up area, school और hospitals could attract Hague Convention of 1899 और 1907। हेग कन्वेंशन यही कहता था किस तरह से वॉर के जो रूल्स हैं वो लिखे जाएंगे, क्या क्या बॉम्ब्स यूज किए जाएंगे, किस तरह से एम्यूनिशन यूज किया जाएगा। यहाँ पे बात सही है, ये रॉन्ग है, देखो एक्सप्लिसिटली मना नहीं करता और ये भी ठीक है। तो 1 and 3 D is the correct answer. देखो थर्मोबैरिक वेपन क्या होता है, डिवास्टेटिंग होते हैं, कन्वेंशनल बॉम्ब से ज्यादा डिवास्टेशन करते हैं। सराउंडिंग एयर जो है ऑक्सीजन को सक कर लेते हैं, इससे एयर में ऑक्सीजन कम हो जाती है, ब्रीदिंग इश्यूज होते हैं, और जो बॉम्ब का एक्सप्लोजन है उससे तो प्रॉब्लम होती ही होती है। साथ ही साथ एरोसोल बॉम्ब को भी के नाम से भी इनको जाना जाता है, फ्यूल एयर एक्सप्लोजिव्स के नाम से जाना जाता है। वैक्यूम बॉम्ब आपने टर्म सुना होगा। अब आप पूछ रहे होंगे हाँ सर अच्छा वैक्यूम बॉम्ब तो हम सुन रहे थे बहुत दिन से। एग्जैक्टली यही वैक्यूम बॉम्ब जो है ये थर्मोबैरिक वेपन होता है। Thermobaric munitions usually explicitly prohibited नहीं है मिलिट्री टारगेट्स के अगेंस्ट, मतलब रशिया इनको ह्यूमन टारगेट्स के अगेंस्ट नहीं यूज कर सकता है, इनको मिलिट्री टारगेट्स में ही यूज किया जा रहा है। इनफैक्ट रशिया अभी भी यही कर रहा था, वो मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को ही इन बॉम्ब से टारगेट करने की कोशिश कर रहा है। बट अल्टीमेटली कहीं ना कहीं इसके रिपरकशंस में सिविलियंस मरेंगे, तो वो एक हो सकता है रिपरकशन है उसका, वो एक हो सकता है एक स्पाइरल इफेक्ट है, लेकिन हाँ प्राइमरीली इसका जो टारगेट है वो ह्यूमन कॉलोनीज, ह्यूमन शेल्टर्स नहीं बनेंगे।
अदरवाइज क्या होगा, हेग कन्वेंशन पे में आपको बुक किया जाएगा। तो हेग कन्वेंशन पे भी हम बहुत डिटेल में एक क्वेश्चन लेके आएंगे। Consider the following statement with regard to convention on cluster munitions, CCM की बात हो रही है। ये इंटरनेशनल ट्रीटी है जो कहती है ट्रांसफर, प्रोडक्शन और स्टॉक पाइलिंग क्लस्टर बॉम्ब्स का नहीं होगा। रशिया और यूक्रेन दोनों ही इसके सिग्नेटरी नहीं है। याद रखिएगा सीसीएम बार बार चर्चा में कहा जा रहा था कि दोनों सिग्नेटरी नहीं है, तो कहीं ऐसा ना प्रॉब्लम बढ़ जाती। यही बात थी कि कन्वेंशन ऑन क्लस्टर म्यूनिशंस कहता है एक इंटरनेशनल ट्रीटी होगी जिसमें आप ट्रांसफर, प्रोडक्शन, स्टॉक पाइलिंग नहीं कर पाएंगे क्लस्टर बॉम्ब्स का। एक्सप्लोजिव वेपन जो कि स्मॉलर सब म्यूनिशन यूज करते हैं ओवर द लार्ज एरिया। और सबसे बड़ी बात है सीसीएम को डबलिन आयरलैंड में अडॉप्ट किया गया था, ठीक है, ये फोर्स में आया और इसको बाद में थर्टी स्टेट्स ने रेटिफाई किया। एक सौ तेईस स्टेट्स ने इसको बाद में ज्वाइन भी कर लिया, एक सौ दस ने अभी ने इसको रेटिफाई किया हुआ है, थर्टीन स्टेट्स ने कन्वेंशन को साइन किया है, रेटिफाई नहीं किया, ठीक है। देखिए सिग्नेचर का मतलब होता है हाँ हम अग्री करते हैं, और रेटिफिकेशन का मतलब होता है कि अब हमारी पार्लियामेंट है, भाई सॉवरेन तो हमारी पार्लियामेंट है, तो अगर लेट अस से इंडिया ने इसको साइन किया, रेटिफाई नहीं किया, मतलब इंडियन गवर्नमेंट ने इसको साइन कर लिया लेकिन इंडियन पार्लियामेंट ने इसको अप्रूव नहीं किया, इस ये डिफरेंस होता है सिग्नेटरी होना और रेटिफिकेशन का। यूक्रेन और रशिया दोनों सिग्नेटरीज नहीं है, यही एक चर्चा का विषय भी था इस वॉर में। आगे देखते हैं with regard to European Union, consider the following statements. EU के बारे में बताना है आपको। पॉलिटिकल इकोनॉमिक यूनियन है जो are states which are primarily located in Europe only, obviously नाम सजेस्ट कर रहा है। जितने भी यूरोपियन यूनियन के मेंबर्स हैं उन सब की ऑफिशियल करेंसी जो है वो यूरो है। Which of the following is correct? देखिए पॉइंट नंबर वन ठीक है, लेकिन अभी भी काफी कंट्रीज ऐसी हैं जो यूरो को यूज नहीं करती है, वो अपनी ऑफिशियल करेंसी अपनी ही पुरानी करेंसी को रखते हैं। देखिए अभी हुआ क्या कि वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने एक अनाउंसमेंट किया, आपने देखा एक एप्लीकेशन साइन किया और बोला कि हम जो है वो यूरोपियन यूनियन को हम ज्वाइन करना चाहते हैं, ठीक है, मेंबरशिप सीक करने की कोशिश की, तो इसकी वजह से फिर से न्यूज़ मिला। सत्ताईस मेंबर का ये ब्लॉक है, सत्ताईस मेंबर जो है वो यूरोप में लोकेटेड है। सिटीजनशिप जो है इसकी मैस्ट्रिक्ट ट्रीटी के अकॉर्डिंग नाइनटीन नाइंटी थ्री में स्टैब्लिश की गई थी, वहीं पे इसको फॉर्म किया गया था, वहीं से इसका जो है प्रचलन हुआ। अभी भी ऐसी मेंबर्स हैं, पहले नौ कंट्रीज थी, अब आठ लगभग रह गए हैं। जैसे हम बात करें ईस्टर्न यूरोपियन नेशंस की, Bulgaria, Croatia, check Republic, Denmark, Hungary, Poland, Romania, Sweden, ये ऐसी कंट्रीज हैं जो अभी भी यूरो को यूज नहीं करती, अपनी ऑफिशियल करेंसी को उन्होंने वही रखा है जो पहले था। चलते हैं recently the resolution titled aggression against Ukraine कहाँ पे अडॉप्ट किया गया था? देखो ऑब्वियसली बात है, चर्चा चल रही थी यूएनएससी में, चर्चा चल रही थी यूएनजीए में, दोनों जगह पे इस बारे में चर्चा थी, लेकिन एग्रेशन अगेंस्ट यूक्रेन जो है वो यूएनजीए में आया था। यूएनजीए क्या है? यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली है, वन नाइंटी थ्री मेंबर्स है। रेजोल्यूशन को अडॉप्ट किया और स्ट्रांगली डिप्लोर किया रशिया को कि आप इस एग्रेशन को बंद कीजिए, ठीक है। इससे पहले क्या हुआ था, यूएनएससी में रेजोल्यूशन जो है लाया गया था। याद रखिएगा जो यूएनएससी के रेजोल्यूशन होते हैं उसके नंबर्स होते हैं, ठीक है, और जो यूएनजी के होते हैं वो नाम से आते हैं।
तो यहाँ पे एक रेजोल्यूशन लाया गया जिसे रशिया ने वीटो कर दिया। एंड आप जानते हैं यूएनएससी में वीटो पावर जो है वो अटमोस्ट पावर है। कोई भी परमानेंट मेंबर्स में से कंट्री कोई वीटो कर देती है तो फिर वो रेजोल्यूशन आगे नहीं बढ़ता। तो यहाँ पे ये कहा, वीटो वोट किया गया यूएन यूएनजीए में कहा गया कि टेरिटोरियल इंटीग्रिटी जो है वो बचाए रखो, यूक्रेन की वॉर नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब इसको को स्पॉन्सर किया था हंड्रेड यूएन मेंबर्स ने, जिसमें अफगानिस्तान भी एक मेंबर था। तो कनाडा, अफगानिस्तान, जर्मनी, आप देख सकते हैं फ्रांस, कुवैत जैसे मेंबर्स थे। 141 वोट्स जो है इसके फेवर में थे, 35 एब्सटेंशन थे और 5 अगेंस्ट थे। रेजोल्यूशन को अडॉप्ट किया। अब बात आती है क्या यूएनजीए के रेजोल्यूशन जो हैं वो आप उन, उन वो फोर्स किए जा सकते हैं। तो देखिए कहा जा सकता है, फोर्स करना नहीं करना कंट्री के ऊपर होता है, कंट्री उसको माने नहीं माने, बट टेक्निकली क्योंकि रशिया यहाँ पे खुद यूएनएससी की मेंबर भी है, परमानेंट है, तो शायद ऐसे कंट्रीज के अगेंस्ट ये रेजोल्यूशन किसी काम के नहीं होते। अब चलते हैं मॉन्ट्रिक्स कन्वेंशन, ये भी बड़ा न्यूज़ में था। ये बात करता है स्ट्रेट्स की, किस तरह से एक्सेस जो है एक लैंडलॉक्ड कंट्री को या फिर एक so called sea locked country को पूरे वर्ल्ड में मिलेगा। अब यहाँ पे आपको बताना है कौन सी स्ट्रेट्स के लिए ये रिजीम साइन की गई थी। पॉइंट नंबर वन, देखिए रशिया के साथ क्या, रशिया के पास दो तरह से आ, सी का हम कहें इंटरनेशनल ट्रेड का एक्सेस है। एक उसका नॉर्दर्न जो एरिया है वो कंप्लीटली आप देखेंगे वो कंप्लीटली जो है सी साइड है, कंप्लीटली वहाँ पे सी शोर है, लेकिन क्योंकि वो हमेशा फ्रोजन रहता है, ठीक है, तो वहाँ पे आप देखते हैं किस तरह से सर्किल वहाँ पे फ्रोजन रहता है, तो इस वजह से रशिया उसको बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं कर पाता, या फिर कहें कि साल में चार महीने पाँच महीने वो यूज़ नहीं होता। तो ऐसे में रशिया को इंटरनेशनल ट्रेड बनाए रखने के लिए एक और सी रूट का एक्सेस चाहिए, वो उसको मिला हुआ है अपने सदर्न बॉर्डर से। तो जानते हैं एग्जैक्टली कि ये मॉन्ट्रिक्स कन्वेंशन क्यों आई थी और किस किस को कनेक्ट करती है। देखिए जब हम बात करेंगे बॉस्फोरस स्ट्रेट की तो आपको टर्की याद आना चाहिए। जब हम बात करेंगे डार्डेनल स्ट्रेट की, टर्की याद आना चाहिए। स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर की बात करेंगे तो आपको साउथ ऑफ यूरोप याद आना चाहिए। डोवर स्ट्रेट के केस में भी सिमिलर आपको नॉर्थ ऑफ यूरोप याद आना चाहिए। तो अल्टीमेटली देखिए ये थ्री एंड फोर गलत है, तो इससे आप एलिमिनेट कर सकते हैं। वन एंड टू जो है वो करेक्ट है, तो ये सही आंसर। देखिए ऐसे में अभी क्या हुआ, यूक्रेन ने के इन्वेजन में यूक्रेन ने टर्की से कहा कि आप मॉन्ट्रिक्स कन्वेंशन, आपने बेसिकली हमने आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप रशिया का जो सी रूट है वो ब्लॉक कर दीजिए। तो देखिए किस तरह से रशिया जो है ब्लैक सी से होता हुआ यहाँ पे आता है और फिर पहले एक स्ट्रेट फिर दूसरी स्ट्रेट क्रॉस करता हुआ मेडिटेरेनियन सी की तरफ चला जाता है। तो इसी को ब्लॉक करने की बात कह रहे थे। अब मॉन्ट्रिक्स कन्वेंशन में ये टर्की ने भी इस बात को कहा हुआ है रशिया से कि कभी भी ऐसा कोई आगे समय आएगा तो हम इस तरह की चीज़ें ब्लॉक नहीं कर पाएंगे। इनफैक्ट 1936 में जब मॉन्ट्रिक्स पैलेस स्विट्जरलैंड में इसे साइन किया गया था तो वहाँ पे यही कहा गया था कि जो लॉन्ग रनिंग स्ट्रेट्स हैं इसको स्ट्रैटेजिकली ये इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल ब्लैक और मेडिटेरेनियन सी को कनेक्ट करती हैं, तो इसको किसी भी सूरत में बंद नहीं किया जाएगा। ठीक है, इंटरनेशनल ट्रीटी है जो टर्की के बॉस्फोरस और डार्डेनल स्ट्रेट को मेंटेन करती है, किस तरह से जो इनको एक्सेस मिलेगा। ठीक है, तो ये रिजिम है इसका। तो अब यहाँ पे हम देखेंगे जब बात करते हैं हम डार्डेनल स्ट्रेट की, तो ये मरमरा सी यहाँ पे और ब्लैक सी इन दोनों को कनेक्ट करती है, इन दोनों को कनेक्ट करती है। देन उसके बाद जब हम बात करेंगे बॉस्फोरस स्ट्रेट की तो वो आपको ब्लैक सी से पूरा टर्की जो है वो क्रॉस होता हुआ दिखता है, ठीक है। तो ब्लैक सी और मरमरा सी को यहाँ पे कनेक्ट किया जाता है। तो ये ऊपर जो है आपको दिखेगी ये है बॉस्फोरस स्ट्रेट, नीचे जो आपको दिखेगी ये है डार्डनेल स्ट्रेट। याद रखिएगा ये एग्जैक्टली है। इससे आपको मैप पता हो जाना चाहिए कि किस तरह से ये स्ट्रेट्स फंक्शन कर रही है और किस किस को कनेक्ट कर रही है। रिसेंटली टर्म ऑफ जियोलॉजिस्ट ने डिस्कवर किया क्रेटर नेम यिलान क्रेटर, ठीक है। कहाँ पे डिस्कवर किया गया, नाम बता रहा है आपको कि ये क्रेटर जो है वो चाइना में ही होगा, ठीक है। तो टर्म जितने भी जब जियोलॉजिस्ट हैं उन्होंने डिस्कवर किया इस क्रेटर को, यिलान क्रेटर इसका नाम दिया है। और ये ही आप देखेंगे हिलजैंग प्रोविंस चाइना में है। तो इससे पहले ये क्रेटर का इम्पैक्ट देखा गया था, वापस ये क्रेटर जो है वो फिर से देखा, सर्कुलर माउंटेन रिज के नाम से इसको जाना भी जाता है। इंटरनेशनल मानसून प्रोजेक्ट ऑफिस इसको लॉन्च किया गया है, ये कहाँ पे बेस्ड है? International monsoon project office Bharat में बेस्ड है, मानसून भारत की एक विंड भी है। तो नेशनल साइंस डे 2020 में गवर्नमेंट ने लॉन्च किया इंटरनेशनल मानसून प्रोजेक्ट ऑफिस, ठीक है। इसे हमारे MOS independent charge science technology ने लॉन्च किया था। इनिशियली पाँच साल के लिए इंटरनेशनल मानसून प्रोजेक्ट जो है वो Indian Institute of Tropical Meteorology Pune में बेस्ड रहेगा। और यहाँ से होगा क्या कि हम इंपॉर्टेंस बताएंगे मानसून की, किस तरह से मानसून इंपॉर्टेंट है इकोनॉमी ऑफ द नेशन के लिए। अब ये कैसे काम करेगा, वर्ल्ड क्लाइमेट रिसर्च प्रोग्राम और वर्ल्ड वेदर रिसर्च प्रोग्राम के साथ मिलके ये काम करेगा, फॉस्टर करेगा कनेक्शंस को, एक्टिविटीज़ को और रिसर्चेस को आगे बढ़ाएगा। अब आपको बताना है कि Indian Belgium, India Belgium relations के बारे में पिचहत्तर साल अभी रिसेंटली डिप्लोमेटिक रिलेशंस किए हुए हैं। इसके लिए एक स्पेशल पीकॉक लोगो जो है उसको अनवेल किया गया है बायलैटरल रिलेशंस को ध्यान में रखते हुए। दोनों ही चीज़ें ठीक हैं, स्पेशल लोगो को अनवेल किया है। 75 इयर्स हो गए इंडिया बेल्जियम रिलेशंस के, इस लोगो को रिसेंटली लॉन्च किया गया और कहा गया कि अब इस रिलेशन को हम और ज़्यादा स्ट्रेंथन करेंगे। इनफैक्ट आपको पता होगा कि बेल्जियम जो है वो पहला यूरोपियन नेशन था जिसने बायलैटरल रिलेशन स्टैब्लिश किया। तभी आप देख रहे हैं ना हमारी आज़ादी के साथ 75 इयर्स, यानी जिस दिन हम आज़ाद हुए उसी दिन बेल्जियम ने हमें रिकॉग्नाइज किया और हमारे साथ इंटरनेशनल रिलेशंस को स्टार्ट किया। अब ये लोगों का क्या एग्जैक्ट महत्व है, तो देखिए इस लोगों में पीकॉक है जो कि नेशनल बर्ड है हमारी, नेशनल फ्लैग्स हैं दोनों कंट्रीज के, जिससे और दोनों पीकॉक के दोनों साइड लगाएंगे, जिससे ये है कि हाँ अब हमारा जो रिलेशन है वो स्ट्रेंथन है, आगे बढ़ रहा है। अब रिलेशन किस प्रकार का है, ट्रेडिंग लिंक्स हमारे बहुत स्ट्रॉन्ग है। इनफैक्ट इंडिया जो है सेकंड लार्जेस्ट इंपोर्टर है और फिफ्थ लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है बेल्जियन प्रोडक्ट्स के केस में। बहुत सारे अगर आप डायमंड मर्चेंट्स की बात करें, ठीक है, आप राजस्थान से बात करें, आप सूरत से बात करें, ठीक है, तो वहाँ से बहुत सारे डायमंड मर्चेंट जो हैं उनका एंटवर्प यानी जो कि काफ़ी बड़ी डायमंड इंडस्ट्री है बेल्जियम की, उनके साथ रिलेशन स्टैब्लिश्ड है। वहाँ से रॉ डायमंड आता है, यहाँ पे डायमंड कट होता है, पॉलिश होता है, फिनिशिंग होती है और वापस सेल होने के लिए जाता है। तो काफ़ी अच्छे हमारे यहाँ पे रिलेशन है। आशा करता हूँ क्वेश्चन क्लियर हो गए होंगे, करंट आपका अपडेट हो रहा है। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.